आप सभी लोगों ने देखा होगा कि हाल ही में हमारे प्रधानमंत्री साहब ने स्वतंत्रता संग्राम के पचहत्तरवें वर्ष के जश्न की शुरुआत करते हुए Dandi March को रवाना किया है। तो याद रखिए आपका ये टॉपिक सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट से जुड़ा हुआ है और याद रखिए इससे क्वेश्चंस आपका प्रीलिम्स में भी पूछा जा सकता है और मुख्य परीक्षा में भी क्वेश्चंस आ सकता है। और ये स्टेट PCS हो आपका, फिर चाहे आपका सिविल सर्विस हो, वो वन डे एग्जाम में तो आप समझिए कई तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, समझ रहे हैं आप लोग। और भारतीय इतिहास का आप देखते हैं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन उसी से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो इसमें आप लोगों को एक और बात बताऊं कि आप देखते हैं कि तीन डेट आपकी काफ़ी महत्वपूर्ण भी रहती हैं, ये भी आप लोगों ने काफ़ी सुना होगा, क्योंकि आप देख रहे हैं कि 2022 में हम लोग पचहत्तरवें वर्ष का जश्न मनाएंगे भारत का। तो आप सभी को मालूम होगा कि 15 अगस्त 1947 को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाई जाती है, इसे भी आप लोगों को याद रखनी चाहिए, यानी कि हम आज़ाद हुए थे अंग्रेजों से, ठीक है। और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ये डेट भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये आपका संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि आप सभी लोगों को ये भी मालूम होगा कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को कुछ प्रावधानों के साथ हमारा संविधान लागू हो चुका था। फिर आप देखते हैं कि गणतंत्र दिवस, आप जानते हैं कि 26 जनवरी 1950 को आप लोग गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं, तभी से तो गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। इसको भी याद रखिए, क्योंकि पूरा संविधान एक तरह से हमारा 26 नवंबर, माफ करिए 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था और तभी से हम लोग गणतंत्र दिवस मनाते आ रहे हैं। और दो, तो याद रखिए जो दो आप 2022 में आपका स्वतंत्रता दिवस मनाया जाएगा वो आपकी पचहत्तरवीं वर्षगांठ होगा एक तरह से, ठीक है। तो आप देखेंगे कि ये हमारी प्यारी पृथ्वी, इसमें आप देखेंगे हमारा प्यारा भारत, और इसमें आप देखेंगे आप पड़ोसियों को भी देख लिया करिएगा, श्रीलंका हो गया, बांग्लादेश हो गया, भूटान, नेपाल, ऊपर चाइना है, पाकिस्तान, अफगानिस्तान। अभी बात की जा रही गुजरात की, कहाँ की? गुजरात की, ठीक है। यहीं आपकी रवाना की गई है आपकी Dandi March. तो याद रखिए गुजरात से भी आपके क्वेश्चंस पूछता रहता है कभी कभी। तो इसकी सीमा आप देखते हैं कि मध्य प्रदेश से भी लगती है, इसकी सीमा महाराष्ट्र से भी लग रही है, इसकी सीमा राजस्थान से भी लग रही है और यहाँ पाकिस्तान से भी इसकी सीमा लग रही है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। इसकी राजधानी क्या है? गांधीनगर। और इसका गठन हुआ था 1 मई 1960 को। आप लोगों को याद रखना है कि विधानसभा सीटें आपकी एक सौ बयासी हैं यहाँ, राज्यसभा सीटें 11 हैं, लोकसभा सीटें 26 हैं। और आप लोगों को ये भी मालूम होगा कि आज आप समझिए गृह मंत्री और मुख्यमंत्री दोनों गुजरात से आते हैं, आप समझ रहे हैं। तो ये आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। यहीं आप देखेंगे दमन और द्वीप, द्वीप दमन में है और दादरा और नगर हवेली भी यहीं देखने को आपको मिलेगी।
तो हाल ही में आपने देखा है कि प्रधानमंत्री द्वारा स्वतंत्रता संग्राम के पचहत्तरवें वर्ष के जश्न की शुरुआत करते हुए Dandi March यानी कि 12 मार्च को रवाना किया गया है। ये अवसर पर आज़ादी का अमृत महोत्सव की भी शुरुआत की गई है। और वर्ष 2021 के Dandi March के विषय में अगर कुछ बात करें हम लोग, तो यह पदयात्रा अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से दांडी के नौ नौ सारी तक इक्यासी इक्यासी यानी कि 81 यात्रियों के साथ शुरू की गई है और 386 किलोमीटर की यह यात्रा यात्रा आपकी 25 दिनों के बाद 5 अप्रैल 2021 को पूरी होगी। कब? 5 अप्रैल 2021 को पूरी होगी। वर्ष 1930 के Dandi March में हिस्सा लेने वाले लोगों के वंशजों को सम्मानित किया जाएगा इसमें। और यात्रा में शामिल लोग महात्मा गांधी के Dandi March में शामिल उन 78 अनुयायियों की याद में दो अतिरिक्त मार्गों के साथ उसी मार्ग यानी कि अहमदाबाद से दांडी से गुजरेंगे, जिस मार्ग पर वर्ष 1930 की दांडी यात्रा निकाली गई थी। और गांधी से जुड़े छह स्थानों पर बड़े कार्यक्रमों का आयोजन भी किया जाएगा। इसमें आप देखेंगे राजकोट, बड़ोदरा, बारदौली, बारदौली भी कहते हैं, सूरत में है, मांडवी कच्छ में और दांडी नवसारी के साथ गांधी जी की जन्मभूमि पोरबंदर शामिल है एक तरह से। ठीक है, यहाँ बड़े-बड़े एक तरह से कार्यक्रम भी आयोजित किए जाएंगे। यात्रियों द्वारा रुक रुक कर 21 स्थानों पर सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित करने की भी योजना रखी गई है। ठीक है, और बड़ी अच्छी बात है कि इस तरह की बातें होनी भी चाहिए, लेकिन मुझे लगता है कि इस तरह की बातें करने के साथ-साथ हमें इनकी विचारधारा पर चलना भी चाहिए। देखिए, एक दिन उनके जन्मदिन पर या आप समझिए उनकी जिस दिन डेथ हुई थी उस दिन हम लोग दो चार फूल चढ़ा लें या उनकी बातें करने लगें, मुझे लगता है ये शोभा नहीं देता है। आप समझिए, कोई भी, हर कोई आप देखते हैं गांधी जी को पूछता है, लेकिन उनकी विचारधारा पर कितने लोग चल रहे हैं ये मायने जरूर रखता है। आप देखते हैं उनके नाम पर वोट बैंक बटोरा जाता है, आप देखते हैं कई राजनीतिक पार्टियां रोटी सेकती रहती हैं, लेकिन उनकी विचारधारा से, उनका गांधी जी की विचारधारा से कोई मतलब नहीं रहता है। भीमराव अंबेडकर साहब की विचारधारा को ले लीजिए आप लोग, समझ रहे हैं आप लोग, तो उनकी विचारधारा पर अगर कास्ट चलती है पार्टियां तो बहुत अच्छी रहती। ठीक है, एक दो दिन जन्मदिन मना लेने से, कोई जयंती मना लेने से मुझे लगता है कि उनकी आत्मा को शांति नहीं मिलती होगी। खैर छोड़िए, ये अलग बात है। अगर हम बात करें 1930 के Dandi March के बारे में, तो Dandi March को आप लोग नमक मार्च और दांडी सत्याग्रह के नाम से भी आप लोग जानते हैं। ये भी कई बार पूछ लेता है कोई कि नमक ही क्यों चुना गया था, तो याद रखिए नमक किसी धर्म का प्रतीक नहीं होता है।
आप समझ रहे हैं, वरना लोग कह देते हैं कि ये मुस्लिम का है, ये हिंदू का है, आप समझ रहे हैं, इसलिए कॉमन है, आप समझते हैं सबकी जरूरत होती है नमक। तो नमक को ही एक तरह से, और ये भी आप लोग जानते हैं कि नमक शक्कर के बिना आप लोग कुछ दिन रह सकते हैं, नमक ना खाए तो आप लोग जानते हैं क्या स्थिति बन सकती है। तो इसीलिए एक, एक तरह से नमक को चुना गया था। तो इसे नमक मार्च भी कहते हैं आप लोग, दांडी सत्याग्रह भी कहते हैं। मोहनदास करमचंद गांधी के नेतृत्व में एक अहिंसक सविनय अवज्ञा आंदोलन था और इसे 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक ब्रिटिश नमक एकाधिकार के खिलाफ पर प्रतिरोध और अहिंसक विरोध की प्रत्यक्ष कार्यवाही अभियान के रूप में चलाया गया था। तो ये 12 मार्च 1930 से शुरू हुआ था और 6 अप्रैल 1930 को जाके खत्म हुआ था। ठीक है, गांधी जी ने 12 मार्च को साबरमती से अरब सागर तक दांडी के दांडी के तटीय शहर पर 78 अनुयायियों के साथ 241 मील की यात्रा की थी। ये भी कई बार पूछ लेता है कि इसमें कितने अनुयायी अनुयायी शामिल थे, तो याद रखिए 78, 78। इस यात्रा का उद्देश्य गांधी और उनके समर्थकों द्वारा समर्थकों द्वारा समुद्र के जल से नमक बनाकर ब्रिटिश नीति की अवहेलना करना था। दांडी की तर्ज पर भारतीय राष्ट्रवादियों द्वारा बंबई और कराची जैसे तटीय शहरों में नमक बनाने हेतु भीड़ का नेतृत्व किया गया और सविनय अवज्ञा आंदोलन संपूर्ण देश में फैल गया। जल्द ही लाखों भारतीय इसमें शामिल हो गए और ब्रिटिश एक अधिकारियों ने आपके साठ हजार से अधिक लोगों को गिरफ्तार भी किया था और 5 मई को गांधी जी के गिरफ्तार होने के बाद यह सत्याग्रह जारी रहा था। ठीक है, कवयित्री सरोजिनी नायडू द्वारा 21 मई को मुंबई से लगभग 150 मील उत्तर में धरसना नामक स्थल पर 2500 यानी कि 2500 लोगों का नेतृत्व किया गया और अमेरिकी पत्रकार वे, वेब मिलर द्वारा दर्ज की गई इस घटना ने भारत में ब्रिटिश नीति के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आक्रोश भी उत्पन्न किया है। और आप समझ सकते हैं कि आप लोग कहते भी हैं कि हम गांधी जैसे नहीं हैं कि किसी ने एक गाल पर तमाचा मारा, हमने दूसरा कर दिया। देखिए, उस समय इंसानियत हुआ करती थी, मानवता हुआ करती थी। गांधी जी का कहने का मतलब ये था कि अगर किसी ने आपके गाल पर एक थप्पड़ मारा, आप दूसरा कर देते हैं, वो सोचने पर विवश हो जाएगा कि मैं एक गलत कर रहा हूँ। आप समझिए कि किसी, कि किसी के साथ आपने गलत व्यवहार किया है या आपने किसी को धोखा दिया है या आपने किसी भी तरह से किसी को नुकसान पहुंचाया है, तो एक दिन तो आप सोचेंगे। आप हो सकता है कि रात में आप सोने जाएं तब भी आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आने लगे कि मुझे इससे क्या मिल गया है। समझ रहे हैं आप लोग? तो उस समय इस तरह की इंसानियत हुआ करती थी। आज आप देखिए कि आप लोग किसी को कितना भी दुख दे दें, किसी के साथ कितना भी बुरा कर दें, आ, हम लोग सोचते नहीं हैं। समझ रहे हैं आप लोग? एक तरह से आप इंसानियत पूरी तरह से हट चुकी है, मानवता पूरी तरह से खत्म होती जा रही है। इसलिए आप समझिए कि गांधी के जो भी सिद्धांत हैं इस समय लागू होने लागू करने में या हम लोग उनके सिद्धांतों पर चलने में बड़े झिझकते हैं एक तरह से। ठीक है, गांधी जी ने को जनवरी 1931 में, में जेल से रिहा कर दिया गया था और जिसके बाद उन्होंने भारत के वायसराय लॉर्ड इरविन से मुलाकात की। और इस मुलाकात में लंदन में भारत के भविष्य पर होने वाले गोलमेज सम्मेलन में शामिल होने तथा सत्याग्रह को, सत्याग्रह को समाप्त करने की सहमति दी गई थी। आपने सुना होगा तीन गोल गोलमेज सम्मेलन किए गए थे, ठीक है। गांधी जी ने अगस्त 1931 में राष्ट्रवादी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र प्रतिनिधि के रूप में सम्मेलन में हिस्सा लिया था। एक क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है, तो याद रखिए द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने केवल भाग लिया था, ठीक है, कांग्रेस की तरफ से। यह बैठक निराशाजनक रही, लेकिन ब्रिटिश नेताओं ने गांधी जी को एक ऐसी ताकत के रूप में स्वीकार किया जिसे वे ना तो दबा सकते थे और ना ही अनदेखा कर सकते थे। Dandi March के बारे में बात करें तो उन्नीस सौ उनतीस की लाहौर कांग्रेस ने कांग्रेस कार्य समिति को करों का भुगतान न करने के साथ ही सविनय अवज्ञा कार्यक्रम शुरू करने के लिए अधिकृत किया था और 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। इसलिए आप देखते हैं कि आजकल आप लोग 26 जनवरी को इसीलिए चुना जा गया था, ठीक है, कि संविधान इसी दिन पूरी तरह से लागू किया गया था, जिसके अंतर्गत विभिन्न स्थानों पर राष्ट्रीय ध्वज फहराकर देशभक्ति के गीत गाए गए थे। साबरमती आश्रम में फरवरी 1930 में कांग्रेस कार्य समिति की बैठक में गांधी जी को अपने अनुसार समय और स्थान का चयन कर सविनय अयोग्य आंदोलन शुरू करने के लिए अधिकृत किया गया था। और गांधी जी ने भारत के वायसराय वर्ष 1926 से 31 तक रहे हैं लॉर्ड इरविन को अल्टीमेटम दिया कि अगर उनके न्यूनतम मांगों को नज़रअंदाज कर दिया गया तो उनके पास सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने के अलावा और कोई दूसरा रास्ता नहीं बचेगा। आप समझ सकते हैं कि एक डंडे की ताकत ने किस तरह से आज़ादी दिलाई। और याद रखिए यहाँ एक बात और आप लोगों को याद रखनी चाहिए, देखिए आज़ादी में आप किसी की एक तरह से महत्व को नकार नहीं सकते हैं। आप ये नहीं कह सकते हैं गांधी जी ने कुछ नहीं किया, आप ये भी नहीं कह सकते हैं भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु ने कुछ नहीं किया। देखिए अपने स्थान पर सभी लोग अपना अपना योगदान देते रहे हैं, ठीक है। आंदोलन की अगर प्रभाव की हम लोग बात करें तो सविनय अवज्ञा आंदोलन को विभिन्न प्रांतों में अलग-अलग रूपों में शुरू किया गया और जिसमें विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार पर विशेष जोर दिया गया था। पूर्वी भारत में चौकीदारी कर का भुगतान करने से इनकार कर दिया गया और जिसके अंतर्गत नो टैक्स अभियान बिहार में अत्यधिक काफी चर्चित भी रहा है, ठीक है। जे एन सेनगुप्ता ने बंगाल में सरकार द्वारा प्रतिबंधित पुस्तकों को खुलेआम पढ़कर सरकारी कानूनों की अवहेलना की थी। महाराष्ट्र में आप देखेंगे वन कानूनों की अवहेलना बड़े पैमाने पर की गई थी, ठीक है। और यह आंदोलन अवध, उड़ीसा, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और असम के प्रांतों में आग की तरह फैल गया था। इसके अगर महत्व की बात करें तो आप देखें कि इस आंदोलन के परिणाम स्वरूप भारत में ब्रिटेन का आयात काफी गिर गया और उदाहरण के लिए ब्रिटेन से कपड़े का आयात आधा हो गया था।
और यह आंदोलन पिछले आंदोलन की तुलना में अधिक व्यापक था, यानी कि काफ़ी फैला हुआ था, जिसमें आप देखेंगे महिलाएं हों, किसान हों, सैनिक हों, छात्र हों या फिर व्यापारी हों या फिर दुकानदार हों, जैसे शहरी तत्वों ने भी इसमें बड़े पैमाने पर भागीदारी की थी। अतः कांग्रेस को अखिल भारतीय संगठन का स्वरूप प्राप्त हो गया और इस आंदोलन को कस्बे और देहात दोनों में गरीबों तथा अनपढ़ों ने भी समर्थन हासिल हुआ था इसे, ठीक है। और यह आप देखेंगे इस आंदोलन में भारतीय महिलाओं की बड़ी संख्या में खुलकर भागीदारी उनके लिए वास्तव वास्तव में मुक्ति का सबसे अलग अनुभव था। और कांग्रेस ने वर्ष 1934 में सविनय अवज्ञा आंदोलन वापस ले लिया था, लेकिन इस आंदोलन ने वैश्विक स्तर पर ध्यान आकर्षित किया और साम्राज्यवादी विरोधी संघर्ष की प्रगति में महत्वपूर्ण चरण को चिन्हित किया है। आप समझ सकते हैं यही कहानी है आपकी, जो भी नमक सत्याग्रह है या आप समझ सकते हैं कि Dandi March है, ठीक है। तो इसके बारे में, Dandi March के बारे में आप लोग याद रख सकते हैं, इन्हीं पॉइंटों से आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं। और इस बात को आप लोग भी जानते हैं, बेहतर तरीके से जानते हैं कि जो टॉपिक आपका काफ़ी चर्चा में रहता है उन्हीं से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसीलिए तो आपसे कहा जाता है कि आप लोग कोई न्यूज़पेपर फॉलो करते रहा करिएगा, उसमें देखते रहा करिएगा, ठीक है। उन्हीं से संबंधित जो भी आपका, देखिए अब आप समझिए नमक मार्च या Dandi March चर्चा में है, तो अभी क्यों चर्चा में है, इस पॉइंट को भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। इसका इतिहास क्या रहा है, समझ रहे हैं, उसके बारे में पॉइंट याद रख लेना चाहिए, बस कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो इनके बारे में यही पॉइंट आपको याद रखना होगा।